हेलो फ्रेंड्स, मैं दानियाल स्वागत करता हूं आपका kidocoder में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कि e-banking क्या होता है और e-banking से रिलेटेड सारे चीज़ के बारे में जानेंगे, उसके एडवांटेजेस के बारे में पढ़ेंगे और देखेंगे कि उसका डिसएडवांटेज और डिमेरिट्स क्या-क्या है। तो चलिए बिना टाइम गवाए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। अगर हम e-banking की बात करें तो e-banking का मतलब होता है ऑनलाइन बैंकिंग या फिर इंटरनेट बैंकिंग। ऐसा बैंकिंग सिस्टम जो हम इंटरनेट की मदद से या ऑनलाइन करते हैं, वैसे बैंकिंग को हम क्या बोलते हैं, e-banking बोलते हैं। e-banking का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग। आगे चलते हैं हम लोग। E-banking is an online service that provide the facility to the customers to make banking transactions from his her net banking account. E-banking क्या है, हमें एक ऑनलाइन सर्विस प्रोवाइड करता है जिसके थ्रू कोई भी कस्टमर्स अपने नेट बैंकिंग अकाउंट से ऑनलाइन बैंकिंग फैसिलिटी का फ़ायदा उठा सकता है, उसको इस्तेमाल कर सकता है। जैसे अगर किसी को अगर अपने अकाउंट से किसी दूसरे के अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करना है तो वो नेट बैंकिंग का इस्तेमाल कर सकता है, या फिर अगर कोई चीज़ ऑनलाइन उसको शॉपिंग करनी है तो वो नेट बैंकिंग का इस्तेमाल करके पैसा पे कर सकता है। जैसे आजकल हम पेंडेमिक में क्या कर रहे थे, ज़्यादातर हम लोग ऑनलाइन बैंकिंग का इस्तेमाल कर रहे थे। कोई भी प्रोडक्ट खरीदना हो या कोई भी सर्विस खरीदना हो तो हम लोग क्या कर रहे थे, ट्रांजैक्शन ऑनलाइन नेट बैंकिंग के थ्रू पे कर रहे थे, कैश हम बहुत कम इस्तेमाल कर रहे थे। तो ऐसी फैसिलिटी अगर प्रोवाइड करता है उसको हम क्या बोलते हैं, e-banking बोलते हैं, इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग बोलते हैं। आगे चलते हैं हम लोग। E-banking enables paperless bill paying, record keeping and money transfer between accounts. E-banking के मदद से हम क्या कर सकते हैं, पेपरलेस बिल पे कर सकते हैं, रिकॉर्ड कीपिंग कर सकते हैं, जो भी आपका ट्रांजैक्शन आप किए हैं उसका हिस्ट्री आप रख सकते हैं, और आप मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में। अगर हम एडवांटेजेस की बात करें तो ई, e-banking के एडवांटेज होते हैं लो कॉस्ट बैंकिंग सर्विसेज। एकदम जो आपका बैंकिंग सर्विस आपको मिलती है वो बहुत से मिनिमम प्राइस पे मिलती है, एकदम कम से कम पैसे में आपको वो सर्विस प्रोवाइड करती है। ऑनलाइन बिल पेमेंट्स, आप ऑनलाइन बिल पेमेंट्स कर सकते हैं किसी भी चीज़ का। अगर आप कोई चीज़ सर्विस परचेस करते हैं या फिर आप कोई शॉपिंग करते हैं उसको आप क्या कर सकते हैं, ऑनलाइन बिल पेमेंट कर सकते हैं। जैसे आपको इलेक्ट्रिक का बिल पे करना हो तो ऑनलाइन पे कर सकते हैं, अगर आपको पानी का बिल पे करना हो तो ऑनलाइन आप बिल पे कर सकते हैं ई, e-banking के मदद से। ट्रांसफ़र सर्विस, आप एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में आसानी से twenty four into seven three sixty five दे, मतलब चौबीसों घंटे और तीन सौ पैंसठों दिन आप अपने अकाउंट से किसी दूसरे के अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, कहीं से भी, किसी दुनिया के किसी भी कोने से कहीं भी आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। क्वालिटी सर्विस प्रोवाइड करता है आपको e-banking, क्वालिटी सर्विस प्रोवाइड करता है, मतलब कि आपको कस्टमर्स को अच्छे से अच्छे सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। अगर आपका पैसा वैसा ट्रांजैक्शन अगर फंस गया है तो आसानी से आपको सेवन डेज़ में रिफंडेबल हो जाती है। तो ये क्वालिटी सर्विस आपको प्रोवाइड करती है। एक एडवांटेज हमारा कन्वीनियंस, कन्वीनियंस सर्विस प्रोवाइड करता है हमारा e-banking. अगर हम डिसएडवांटेज की बात करें तो डिसएडवांटेज का मतलब होता है, सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है सिक्योरिटी इशू। हो सकता है कि आपको हैकर्स द्वारा आपका अकाउंट हैक होने का डर रहता है, इसलिए पासवर्ड वगैरह क्या बोला जाता है कि आप वेरी स्ट्रॉन्ग रखें, मतलब उसमें आप स्पेशल कैरेक्टर्स यूज़ करें, अपर केस लेटर यूज़ करें, नंबर्स यूज़ करें, इन सब का मिक्स करके आप पासवर्ड करें ताकि आपके अकाउंट को हैक ना किया जा सके, हैकिंग से आपका अकाउंट बच सके। तो सिक्योरिटी इशू सबसे बड़ा इसका एक डिसएडवांटेज है। आगे चलते हैं, lack of direct contact between customers and banking officer. Online banking में क्या होता है कि जो हमारे बैंकिंग ऑफिसर्स होते हैं और जो हमारे हम कस्टमर्स होते हैं, इन दोनों के बीच में जो डायरेक्ट कांटेक्ट होता है वो लैक हो जाता है, कम हो जाता है। हम डायरेक्ट किसी भी बैंक के ऑफिसर से कांटेक्ट नहीं करते हैं। यह भी एक क्या है, बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है e-banking का। कभी-कभी ट्रांजैक्शन प्रॉब्लम्स होते हैं, जैसे हम कोई ट्रांजैक्शन किए वो सक्सेसफुल नहीं होता है, फेल हो जाता है और पैसा हमारे अकाउंट से कट जाता है। हालांकि वो बाद में आपको रिफंडेबल होता है, लेकिन ये भी आपका क्या है, एक डिसएडवांटेज है e-banking का। अगला डिसएडवांटेज है ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। आप जब e-banking सिस्टम आप लाएंगे तो आप उसमें जो जो कस्टमर्स है या फिर जो आपके एम्प्लॉय उसमें आप हायर करेंगे उसको आपको ट्रेन करना पड़ेगा, उसको डेवलपमेंट करना पड़ेगा उसका कि e-banking कैसे काम करता है। तो इन सब में भी आपका क्या होगा, टाइम जाएगा और कुछ पैसा भी आपका खर्च होगा। तो ये थे हमारे क्या disadvantages of e-banking. Advantages मैंने देखे, disadvantages मैंने देखे और इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग क्या होता है ये समझे। I hope आपको समझ आया होगा। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.